प्यारे भाई और बैनों और मेरे प्यारे बच्चों सबुंगों जय येशू हमारा मुक्तिदाता येशू का प्यार भरा आशिर्वान हम सबुंगों के साथ सदा बने रहे आज दिसंबर महिना का दूसरा तारिक आज हम हमारे दूसरा पाप याने खमट प्रभी येशू को तौफा के लोप में समर्पित करने जा रहे हैं घमंड सबसे पहला पाप है जिस घमंड से स्वर्ग से दूत को भी नीचे गिरने को पड़ा हम सुने होंगे लूसिफर और दूसरे सारे दूत के बीच में लड़ाई हुआ था कारण ये है लूसिफर के घमंड के कारण वो ईश्वर की आराधन करना नहीं चाहा हम जब घमंड करते हैं हम कुद को अपना ईश्वर मानते हैं तो ईश्वर को हम पीचे हटाते हैं ये इश्वर के स्थान हम कुद ले लेते हैं और वहां से शुरू होते हैं बाकी सारे पात्र आईए आज हम अपने ये घमंड को प्रभू के हातों में समर्पित करेंगे और इस घमंड को उखाड़ने के लिए उखाड़कर प्रभ येश्व का वचन हमारे दिल में रोपने के लिए हम प्रभू से ब्रातना गरेंगे मा मर्यम और संध योसफ हमारे साथ हैं और उनके उपस्तिती में हम ये आध्यात्मिक तैयारियां करते जाएंगे और उसके लिए हमारे खृदे में एक वचन रोपने के लिए आज का वचन ये है संधियुक याकुप का पत्रे से अध्याय चार वचन संक्या चे वचन ये है इश्वर घमंडियों का विरोध करता है किन्तु विनीतों को अन्युग्रह प्रदान करता है इश्वर घमंडियों का विरोध करता है इस दुनिया में बहुत लोग हैं ये घमंड के कारण बहुत तितर बितर हो गया है उनका जियन बहुत अच्छा शुरू होते हैं लेकिन धीरे धीरे ये घमंड ये पाप हमारे अंदर ग्रसिद हो जाते हैं आज इस वचन को हम लोग 23 बार दुहराएंगे और प्रभु से प्रात्ना करेंगे ये वचन हमारे दिल में रोप दे और हमारा घमंड को पूरे से पूरे आप ले लिजिए एक तोफ़ा की रूप में मैं आपको देती हूं देता हूं और येस याद करना हम लोग जैसे पाप को समर्पित करते हैं उसके बाद मा मरियम और संधियोसफ के साथ हम लोग तीन प्रणाम मरिया प्रार्थना करेंगे और ये बचन को 23 बार हम लोग दुहराएंगे विश्वास पुर्वक ये बाते ये प्रार्थना हम लोग करना है बचन को दुहराना है और आज विशेश प्रभु के लिए गिफ्ट ये है ये पाप के साथ साथ हम प्रभु को बाम वाटर मने सुसुम पानी या गरं पानी उनको नहलाने के लिए कल हम लोग बेबी ओयल दिये थे आज हम लोग बाम वाटर देंगे और मा उनको नहलाएंगे आए भाई और बैनों आज उलसा पुर्वक प्यार से ये आध्यात्मिक तैयारियां करते जाएंगे साथ साथ आपको हम कल कुछ बोलने के लिए भूल गये थे पात यह हर दिन आप लोग आपका गुसा यानि एंगर घमंड हर एक दिन का जो पाप हम लोग समर्पित करते हैं आपको पक्का फील होने के लिए अनुभा करने के लिए आप इस तरह कीजिए एक पेपर में सुब में आप सोने के पहले आप जैसे एक्जामनेशन ओफ कांशन्स या हम लोग आत्मी शुद्द अदा करते हैं रात में सोने के पहले हम आज कैसे कैसे किया तो यह इसके बाद यह पाप जो लिखा है जिस पेपर में लिखा है यह एक चोटा सा बरतन या कुछ ऐसा प्रभु क के सामने डखिए उसमें डालते जाईए या आपके इच्छा हो तो रोज उसको प्रभु के सामने जो ममवतियां जलते रहते हैं उसमें आप जला के फेक भी सकते हैं ताकि आपको फील हो जाए कि सच मुश में आपका यह पाप प्रभु को समर्पित किये हैं और प्रभु वो वचन जो हम लोग दूराते हैं वचन हमारे दिल में रोप डाले हैं सच मुझ में ये वचन आपको परिवर्दतन करते रहेंगे और इस तरह हम लोग ये आध्यात्मिक त्यारियां करते जाएंगे सब ओंको और एक बार जै येसु हम लोग मिलते हैं कल धन्यवाद